अमजद खान की लाइफ कई ट्रेजेडी से भरी रही। तीस के दशक के top most actor Jayant Zakaria Khan के बेटे होने के बावजूद उन्हें इंडस्ट्री में खुद की पहचान बनाने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा। पिता की एक्टिंग स्किल्स से अमजद खान को भी एक्टर बनने की प्रेरणा मिली। वो अक्सर कहते थे कि उन्हें किसी एक्टिंग क्लास की ज़रूरत नहीं। उन्होंने एक्टिंग के सारे गुण अपने पिता से ही सीखे। एक्टिंग के लिए उनकी माँ भी उन्हें प्रेरित किया करती थीं। 11 साल की उम्र से ही उन्होंने फ़िल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम करना शुरू कर दिया था। फ़िल्म का नाम था नाजनीन। इस फ़िल्म में उन्होंने अपने पिता के साथ स्क्रीन शेयर की थी। फिर उन्होंने राज कपूर की बनाई हुई फ़िल्म दिल्ली दूर नहीं है में काम किया। फ़िल्म में उनके अपोजिट उस वक्त के बेहतरीन एक्टर मोतीलाल थे। इसके बाद तो अमजद खान का फ़िल्मों के लिए प्यार और बढ़ता गया। ये वो वक्त था जब सलमान खान के पिता राइटर सलीम खान फ़िल्म शोले में गब्बर सिंह की भूमिका के लिए एक कलाकार की तलाश में थे। इसी दौरान जब उन्होंने एक नाटक में अमजद खान को देखा तो वो उनकी एक्टिंग के मुरीद हो गए। नाटक खत्म हो जाने के बाद सलीम ने उनसे कहा कि उन्होंने एक कहानी लिखी है, जिसे रमेश सिप्पी डायरेक्ट कर रहे हैं। फ़िल्म में एक रोल है जिसके लिए उन्हें ऑडिशन देना होगा। अमजद खान ऑडिशन के लिए तैयार हो गए। स्क्रीन टेस्ट के बाद उनका सिलेक्शन भी हो गया। फ़िल्म शोले के गब्बर तो सबको याद होंगे ही। लेकिन इस रोल के लिए फ़िल्म के डायरेक्टर रमेश सिप्पी की पहली पसंद अमजद खान नहीं, बल्कि डैनी थे। उस वक्त डैनी इंडस्ट्री के टॉप विलन थे, लेकिन वो फ़िल्म धर्मात्मा की शूटिंग में बिज़ी थे। इस वजह से उन्होंने शोले फ़िल्म के लिए मना कर दिया। फिर सलीम ने अमजद खान की सिफारिश इस रोल के लिए की। शोले की शूटिंग के पहले दिन उन्हें कितने आदमी थे डायलॉग बोलना था, लेकिन वो ठीक से बोल नहीं पा रहे थे। बार बार रिटेक ले रहे थे। लगभग 40 रिटेक लिए, लेकिन डायलॉग नहीं बोल पाए। ये बात उन्हें बहुत परेशान कर रही थी। इस बात से आहत वो पूरी रात रोए। फिर अगले दिन नए उत्साह के साथ शूटिंग के लिए निकल गए। उस दिन उन्होंने कुछ टेक में ही सीन पूरा कर दिया। जिस दिन फ़िल्म शोले के लिए अमजद खान को सेलेक्ट किया गया था, उसी दिन उनके बेटे शादाब का जन्म हुआ था। ये वक्त ऐसा था कि उनकी आर्थिक हालत बेहद खराब थी। बेटे के जन्म के तुरंत बाद ही वो शूटिंग के लिए निकल गए थे। दरअसल वो बहुत शर्मिंदा थे क्योंकि उनके पास पत्नी और बेटे को डिस्चार्ज कराने के पैसे भी नहीं थे। तब इस बुरे दौर में चेतन आनंद ने उन्हें चार सौ रुपए देकर मदद की थी। पैसे मिल जाने के बाद वो पत्नी और बेटे को डिस्चार्ज कराकर घर ले आए थे।
अमजद खान की लव स्टोरी भी कम फिल्मी नहीं है। शहला और अमजद खान पड़ोसी थे। जब वो ग्रेजुएशन कर रहे थे, तब शहला की उम्र चौदह साल थी। दोनों कभी कभार साथ में बैडमिंटन खेलते थे। शहला उन्हें भाई कहकर पुकारती थी। एक दिन अमजद खान उनके पास गए और कहा, तुम मुझे भाई ना कहा करो। कुछ दिनों बाद शहला इस स्कूल से लौट रही थी। तभी अमजद खान ने उन्हें रोककर उनके नाम का मतलब पूछा। वो जवाब देती, इससे पहले अमजद ने खुद ही नाम का अर्थ बताया, जिसकी आंखें डार्क हों। फिर आगे कहा कि तुम जल्दी बड़ी हो जाओ, मैं तुमसे शादी करूंगा। बिना वक्त गवाए उन्होंने शादी का प्रपोजल शैला के घर भेज दिया। लेकिन घर वालों ने शैला की उम्र कम बताकर प्रस्ताव ठुकरा दिया। इस घटना को कुछ ही दिन बीते थे कि पिता ने आगे की पढ़ाई के लिए शहला को अलीगढ़ भेज दिया। इस दौरान शहला और अमजद खान खत के जरिए बातें किया करते थे। कुछ ही हफ्ते गुजरे थे कि शहला बहुत बीमार पड़ गई, जिस कारण वो वापस मुंबई आ गई। शहला का एक सब्जेक्ट फारसी था, जिसकी क्लास वो अमजद खान से लिया करती थी, क्योंकि वो फारसी की पढ़ाई कर चुके थे। पढ़ाई के दौरान वो दोनों और करीब आ गए। दोनों कई साल तक रिलेशनशिप में रहे। फिर दोबारा अमजद खान ने शादी का प्रस्ताव शहला के घर भेजा। इस बार उनके परिवार वाले मान गए और दोनों की शादी 1972 में हो गई। फिल्म शोले की रिलीज के कुछ ही दिन गुजरे थे कि अमजद खान एक हादसे का शिकार हो गए। फिल्म द ग्रेट गैम्बलर की शूटिंग के दौरान उनका कार एक्सीडेंट हो गया, जिसमें वो बुरी तरह से घायल हो गए। हालांकि कुछ समय बाद वो ठीक हो गए, लेकिन दवाइयों का रिएक्शन हो गया। उनका मोटापा तेजी से बढ़ने लगा। हालात ये हो गए कि वो ढंग से चल भी नहीं पा रहे थे। अमजद खान ने अपने फिल्मी करियर में 55 से ज्यादा फिल्में की थीं। विलेन के साथ उन्होंने कॉमेडी जॉनर की फिल्म भी की थी। इसके अलावा उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी की फिल्म चोर पुलिस और उन्नीस सौ पचासी की फिल्म अमीर आदमी गरीब आदमी का डायरेक्शन भी किया था। उन्नीस सौ छियानवे की फिल्म कलिंगा उनके करियर की आखिरी फिल्म थी। 27 जुलाई उन्नीस सौ बानवे को इक्यावन साल की उम्र में उनका हार्ट अटैक की वजह से निधन हो गया।